ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मीन राशी वालो हो जाओ तैयार क्योंकि अब आपको भगवान सुर्यदेव के अश्रवास से 25 जून से 30 जून यानि की जून महा के आखरी छे दिनों में मिलने वाली हैं पांच सुब समाचार और बड़ा सर्प्राइज चैनल दोस्तों पांच बड़ी खुशकबरी और बड़ा सर्प्राइज आपको मिलने वाला हैं भगवान सुर्यदेव के अश्रवास से 25 जून से 30 जून यानि की इन 6 दिनों में क्योंकि इन 6 दिनों में भगवान सुर्यदेव के अश्रवास से सूर्य कसुवयोग और कारशिद्योग बन चुका है जिसमें कि यूँ कहें कि इन 6 दिनों में सूरज की तरह आपका भग्य अब चमक जाएगा जा दोस्तों सूरज की तरह चमकेगा आपका भग्य इन 6 दिनों में पांच सुबस समाच चार बड़ा सर्प्राइज आपको मिल कर रहेगा यूं कहें कि सारे काम छोड़कर वीडियो आप अभी देखें और पूरा वीडियो देखें इतना अच्छा समय है इन छे दिनों का ग्रहनक्सत्रों की बदलती चाल आप के लिए इन छे दिनों में भाग्या उद्य का निर्मार कर रही है जिससे आपको अन्यक उप्रकार के लाब मिलेंगे धने लाब मिलेंगे बड़ी-बड़े सपलताय मिलेंगी मतलब कि चारो दिसाओं से अब आपको लाब-लाब मिलने वाला है जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा और आपका जीवन बतल जाएगा जा दोस्तों वे बड़ी खुशकबरियां कौन-कौन सी है इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंततक कवश्य बने रहें और अंततक इस वीडियो को आप पूरा देखें तो कि इस वीडियो में आपके 25 जून से 30 जून याने के रिए 6 दिनों के संपून और 60 गरा आपको शीदे प्राप्त हो सकी तो चलिए दोस्तों बात करते हैं किस प्रकार रहेगा भगवान सुर्यदेव के असिरवस से आपकी राशिवालों के लिए 25 जून से 30 जून याने के 6 दिनों का यह है महत्पपून समय दोस्तों अब समय पून तहां आपके पक्ष मेहें वर्तमान में की गई महनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंगे सांती की चाह में किसी धर्मिक इस्थल में भी समय जल्द ही व्यतीत होगा मन में चल रही किसी दुविदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुवारा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसंता का माहूर रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफलता हंसिल करेंगे अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे अपनी चुपी पिरतिभाओं को समझें और उनको सही दिसा में लगाएं भाईयों के साथ किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर शकार अत्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके लिए एप्रतियासित लाब की इस्तिती बन रही है इसलिए आप अपने आने वाले समय का सद्योप्योग करें लंबे समय से चले आ रहे किसी तनाव और चिंता से अब आपको राहत मिलेगी धार्मिक इस्तान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके लिए यह समय बहुती लाबकारी है अपने उद्रसों पर आप ध्यान केंद्रित रखें दोड धूप की अधिकता रहेगी परंतु कारों की सफलता आपकी ठकान को भी दूर कर देगी अनुबबी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बहतर आपको सीखने को भी मिलेगा अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए योजनाई भी मनेंगी सबी प्रकार के रिस्तों में सुधार आएगा और चारों तरफ से आपको खुसिया महसूस होंगी घर के रख रखाव तता साज सज्जा संबंदित कारों में भी समय व्यतीत होगा साथ ही साथ किसी भी व्यक्ती के साथ बात चीत करते समय आप साथा नी बरतें कोई नकार अत्मक बात आपसे संबंदों को खराब कर सकती है आलस की वज़े से काम को कुछ टानले की भी प्रबर्ती रहेगी विध्यार्ती वर्ग अपनी पढ़ाए के प्रती जादा एकागर चित रहें कभी कभी आत्म विश्वास में कमी तथा आलस की वज़े से बनते कामों में भी रुकावट आ सकती है अपनी नकार अत्मक कमियों को दूर करके आप भेतरीन रिजल्ट प्राब कर सकते हैं दोस्तों के साथ जादा गुमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करें समय का सद्यू प्योग करें दोस्तों साथ इसाथ कोई एप्रिय समाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी बह है कई बार किसी मुद्दे पर जादा सोच विचार करने की वज़े से कोई महत पपूर्ण उपलब्दी भी आपके हाथ से निकल सकती है थोड़ा सावधान रहें शेयर, शट्टा, आदी में किसी प्रिकार का आप निवेश ना करें तथा साती सात किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें, घर में महवानों के आगमन से कुछ महतवपूर्ण काम भी रुख सकते हैं इसलिए अपने कामकाज के प्रती सजग रहें साती सात पुराने जगडे दोबारा उभर सकते हैं पड़ाई कर रहें बच्चों में आलस रहेगा खास कर पैसों के मामलों में किसी पर भी आप अधिक भरोसा ना करें कोट केस सम्बंदित मामलों में चड़चाएं भी हो सकती हैं जिसमें आपको सफलताएं भी प्राप्त होंगी कभी कभी आपकी सक करने की प्रवर्ती आपके लिए परिशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपनी सोच को शकारतमक बना कर रखें आपके लिए हितकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके प्रेम जीवन की तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तता सौपिंग में समय व्यतित करने से आपसी संबंदों में और अधिक मधुर्त आएगी कामकाज के साथ साथ परिवार के सभी सदस्यों के ध्यान रखना भी आपका दायत्व है किसी गलत फैमी की वज़े से घर में किसी सदस्यों के साथ मदबेत हो सकते हैं पति-पत्नी में आपसे समंजस का भाव विद्धमान रहेगा परिवारिक व्यवस्ता को बनाए रखने के लिए अपने क्रोध पर नियंतर रखना भी आपके लिए अतियावशक है रिष्टेदारों से संबंदित कोई सुब सूचना मिलने से घर में उतसब भारा माहुल रहेगा प्रेम संबंदों में भी और नजिदी की आएंगी पति-पत्नी से संबंद मधुर रहेंगे प्रेम संबंदों में अपने साथी के प्रती इमानदार रहें, वेवारी के संबंद मधुर रहेंगे परन्तु मित्रों से अधिक मेल जोल रखना आपसी संबंदों में परिसानिया उत्पन कर सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आपके व्यवसाइक केरियर की तो व्यवसाइक दरश्टी कौन से समय पूरता आपके पक्ष में हैं आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे नोकरी पेसा लोगों को भी अपना काम कुशलता से पूरा करने पर सीनियर आफिसरों से शकार अत्मत परणाम हासिल होंगे शैयोगियों और कर्मचारियों के साथ संबंद मदूर बना कर रखें जिस कार्यों को आप सहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुस्किल भरा होगा इसलिए अपने कार्य के प्रती पूरी तरह से एकागर्चित रहने की आपको आवशक्ता है नोकरी पेसा व्यक्ती अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें कार्य छेत्र में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे तथा अपनी जिम्मेद का भी निर्वाहन आप बखू भी करेंगे नोकरी पेसा व्यक्ती अतिरिक्त आयप प्राप्त करने के लिए भी किसी प्रिकार का प्रियास ना करें क्योंकि किसी प्रिकार की मान हानी के भी योग बन रहे हैं कुछ ने व्यवेसाइक अनुबंद आपको प्राप्त होंगे प और अधिक बहतर करना अति आवशक है प्रॉपर्टी संबंदित कारों में सफलता मिलेगी तथा वैपार को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ महतपूर्ण योजनाय बनेंगी और सफल भी होंगी नौकरी में अपने लक्षे को ट्राप्त कर लेने से आपको राहत भी मिलेग कार्य छेत्र में धन तापती के लिए किये गए नए अनुबंद विख्षित होंगे तथा नए योजनाय बनेंगी रुके हुए सभी कार्य भी आपके निवटेंगे कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबभी व्यक्तियों की सला अवश्य ले आपके लि महसूस होगी ला परवाही बिलकुल भी आप ना करें और उचित इलाज ले साती सात अत्यादिक काम की वज़े से ठकान वे कमजोरी महसूस होगी समय समय पर आराम भी लेना आपके लिए आवश्यक है साती सात अपने खानपान बर भी आप विसेश रूप से ध्यान दें त आती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें